बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम, लेके प्रभु का नाम। जी नहीं, प्रभु का नाम नहीं लेना है, इस बार मैं लूँगी मम्मी का नाम, क्योंकि आज मैं बना रही हूँ मोहन थाल। जी हाँ, ये है मेरी मम्मा। क्योंकि मोहन थाल बनाने में मेरी मम्मी एक्सपर्ट थी। वैसे मैंने तो कभी नहीं बनाया है, मैंने सिर्फ देखा है। हर दिवाली पर वो मेरे घर पे आती थी सिर्फ और सिर्फ मोहन थाल बनाने के लिए। अगर वो एक्सपर्ट है तो मैं उसकी बेटी हूँ, मैं भी उनसे कम नहीं हूँ। मैंने सोचा कि ये दिवाली पे मैं मोहनथाल खुद बनाऊँगी। वैसे मोहनथाल बनाना इतना आसान नहीं है, परंतु इसको परफेक्ट मेजरमेंट और परफेक्ट चाशनी के साथ बनाओगे ना तो मोहनथाल बिल्कुल बाहर जैसा हलवाई स्टाइल बनेगा और वो भी जालीदार। अगर मैं पहली बार में इतना परफेक्ट बना सकती हूँ तो आप भी आराम से बना सकते हो। आ जाओ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना कि मैंने मोहनथाल कैसे बनाया है। तो सभी चीज़ों को मेजरमेंट करने के लिए एक कटोरा ले लो या फिर एक कप ले लो। ये कटोरा मेरे एक कप के बराबर है। तो एक कटोरा भर के मैंने बेसन लिया है। तो इधर मैंने थोड़ा सा मोटा वाला बेसन, जैसे बेसन के लड्डू बनते हैं, बस वही बेसन का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो नॉर्मल वाला बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने वही कटोरा, दो कटोरा भर के बेसन लिया है। तो वही कटोरा इस्तेमाल करके मैंने घी लिया है, मेल्ट किया हुआ घी लेना है। तो घी हमें कितना लेना है? सबसे पहले मैंने एक कटोरा जितना घी लिया है, उसके बाद मैंने दूसरा कटोरा लिया है, परंतु मैंने पौना कटोरा ही भरा है, यानी कि हमें पूरा दो कटोरा घी नहीं लेना है, उसे थोड़ा सा कम लेना है। यानी कि मैंने इधर दो कप जितना बेसन लिया है, परंतु घी मैंने दो कप से थोड़ा सा कम रखा है, यानी कि पौना दो कप जितना मेरा घी है। तो वही कटोरे से मैंने दो बड़े चम्मच घी लिया है एक बाउल में। उसके साथ मैंने लिया है दो बड़े चम्मच दूध। अगर चम्मच के हिसाब से मैं बोलूँ तो पाँच से छः चम्मच है टोटल कुल मिला के। तो दूध इधर ठंडा है, इसलिए हमें उसको गर्म करना है। तो हमें ठंडे दूध का इस्तेमाल नहीं करना है। तो तेल और दूध हमें दोनों को थोड़ा सा गर्म करना है। उसके बाद हल्का गर्म होने के बाद गैस बंद करना है। तो ये प्रोसेस नॉर्मली मोहनथाल में धाबू देने के लिए किया जाता है। दूध और तेल मिला के हल्का सा गर्म करके बेसन के अंदर मिक्स किया जाता है और उसके बाद हाथों से हमें इस तरह से क्रम्बल करना है। उससे क्या होगा कि बेसन है वो बिल्कुल क्रम्बल हो जाएगा। उसके बाद हमें उसको छानना है। ये प्रोसेस करने से ना हमारे जो मोहनथाल है बिल्कुल बाहर जैसा जालीदार बनेगा। तो ये प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, थोड़ी सी मेहनत भी लग जाएगी। बोलते हैं ना कि मेहनत के फल मीठे होते हैं, तो ये मेहनत भी मैं कर लूँगी। तो दूध और तेल अच्छे से बेसन के अंदर मिक्स करने के बाद मैंने बड़ी सी छन्नी लिया है, तो छन्नी से हमें बेसन छान लेना है।
वैसे इसमें छानने में भी थोड़ी सी मेहनत है। थोड़ी सी मेहनत करने के बाद थोड़ा सा तो छान गया है, परंतु थोड़े से इस तरह से क्रम्बल रह जाएंगे तो ये नहीं छान पा रहे हैं। तो हमें क्या करना है कि एक मिक्सी जार ले लो, जो क्रम्बल्स रह गए हैं उसको हमें मिक्सी जार में ग्राइंड करना है। तो ये क्रम्बल्स का पाउडर हो जाएगा, तो इसको आराम से हम छान पाएंगे। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट सारा का सारा बेसन अच्छे से छान गया है, हमें बस थोड़ा सा बच गया है, उसको हमें मिक्स नहीं करना है। तो मोहनथाल बनाने वाला जो बेसन है जालीदार बना है, कुछ इस तरह से आपको बेसन दिखाई देगा। कंपेयर टू पहले वाला बेसन, ये वाला बेसन आपको अलग दिखाई देगा। चलो अभी बनाते हैं मोहनथाल। तो मोहनथाल बनाने के लिए एक बड़ी सी कढ़ाई ले लो। तो मैंने इसके अंदर घी पूरा का पूरा एक साथ नहीं डालना है, बस आधा ही घी डाला है। तो आधे घी में ना गर्म होते ही बेसन डाल देना है। थोड़ी देर के लिए हमें बेसन को घी के साथ मिक्स करना है। थोड़ी देर में ना आटा है फूलने लगेगा कुछ इस तरह से, तो बचा हुआ घी भी डाल देना है। धीमी आंच पे हमें बेसन को घी के साथ मिक्स करना है। तो थोड़ी देर में ना बेसन फूल जाएगा, बहुत सारे बबल्स आने लगेंगे। तो ये स्टेज पे हमें खोया डाल देना है, खोया मतलब मावा। तो नॉर्मली हमारे घर पे तो मावा यानी कि खोया डाला जाता है। अगर आपके यहाँ पे नहीं डाला जाता है तो आप इसको डालना स्किप भी कर सकते हो। आप देख सकते हो बेसन का जो कलर है वो चेंज हो गया है, हल्का सा ब्राउन कलर हो गया है। बस यही स्टेज पे हमें गैस का जो फ्लेम है वो बंद करना है। उसके अंदर स्वाद के लिए मैंने आधी चम्मच जितना इलायची पाउडर और आधी चम्मच मैंने जायफल डाला है। दोनों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। अभी हम बनाते हैं मोहनथाल के लिए चाशनी। अगर आपकी चाशनी परफेक्टली ना बने ना तो मोहनथाल ख़राब भी हो सकता है, तो उसका मेजरमेंट अच्छे से देख लो। वही सेम कटोरा मैंने इस्तेमाल किया है। तो शक्कर मैंने डेढ़ कप जितना डाला है। वैसे दो कप जितना अगर मैं डालूँगी ना तो थोड़ा सा मीठा हो ज़्यादा हो जाएगा। अगर आपके यहाँ पे ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो आप दो कप जितना शक्कर का इस्तेमाल कर सकते हो। आधा ग्लास मैंने पानी डाला है। तो बीच बीच में हमें बेसन को भी अच्छे से मिक्स करना है ताकि नीचे से ज़्यादा ना जल जाए, ज़्यादा ना चिपक जाए। और इधर साइड में हमारी जो चाशनी है वो भी तैयार होने को है, शुगर भी मेल्ट हो गया है। तो इसको हलवाई स्टाइल बनाने के लिए मैंने इसके अंदर ऑरेंज फूड कलर का इस्तेमाल किया है। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आप इसको डालना स्किप भी कर सकते हो। चलो अभी चेक करते हैं कि एक तार वाली चाशनी बनी है या नहीं। आप देख सकते हो एक तार वाली चाशनी अभी भी नहीं बनी है, बीच में से टूट रही है। तो इसको हमें और थोड़ा जलाना है। उसके बाद दूसरी बार हमें चेक करेंगे कि एक तार वाली चाशनी बनी है या नहीं।
तो ये जो तार बन रहा है ना, वो बीच में से टूटना नहीं चाहिए। अगर बीच में से नहीं टूट रहा है ना तो आपकी जो चाशनी है वो परफेक्ट है। चाशनी बनने के बाद चाशनी हमें बेसन के अंदर डाल देना है और कंटिन्यूसली हमें मिक्स करना है जब तक ये जो लिक्विड है उसमें से सॉलिड ना बन जाए ना तब तक। आप देख सकते हो कंटिन्यूसली मिक्स करने के बाद मोहनथाल लिक्विड में से सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा। जैसे ही मोहनथाल सॉलिड फॉर्म में आ जाए ना तो उसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र करना है। तो ये प्लेट भी मैंने घी से ग्रीस किया हुआ है। वैसे मोहनथाल बनाने में मैं अकेली काफ़ी हूँ, आप चाहे तो किसी और की हेल्प भी ले सकते हो। एक प्लेट में हमें अच्छे से सेट करना है। ऊपर से मैंने डाला है पिस्ता, आप चाहे तो कोई भी मन चाहा ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। ड्राई फ्रूट डालने के बाद हमें चम्मच से अच्छे से नीचे की ओर सेट करना है। तो आधे घंटे के बाद ना ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। थोड़ा सा ड्राई हो जाए ना तो हमें इसके इस तरह से पीसेस करना है, क्योंकि अगर ये कम्प्लीटली ड्राई हो जाएगा ना तो आप मन चाहे पीसेस नहीं कर पाओगे। तो इसलिए हमें हल्का सा ड्राई हो जाए तब तक हमें पीस करना है। उसके बाद हमें उसको फिर से एक घंटे के लिए छोड़ना है। वैसे ये ऑलमोस्ट रेडी है, परंतु अभी भी थोड़े से गीले हैं, तो इसलिए मैंने उसको एक घंटे के लिए छोड़ दिया था। एक घंटे के बाद आप देख सकते हो मोहनथाल ऑलमोस्ट रेडी है, यानी कि इसको रेडी होने में ना दो घंटा लग ही जाएगा। उसके बाद मोहनथाल खाने के लिए तैयार है। आप चाहे तो उसको स्टोर करके भी रख सकते हो। आप देख सकते हो मोहनथाल बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही जालीदार बना है। अगर मैं पहली बार में एकदम परफेक्ट मोहनथाल बना सकती हूँ तो आप भी इसको आराम से बना लोगे। अगर आपके यहाँ पे दिवाली पे बाहर से मिठाई आती है तो इस बार बाहर से मिठाई ना लाके घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। ऑफकोर्स मोहनथाल तो परफेक्ट बनना ही था, क्योंकि अगर मेरी मम्मी टीचर है तो मैं उसकी स्टूडेंट हूँ। तो दोस्तों, दिवाली का असली मज़ा मीठे के बिना अधूरा है। इस दिवाली पे बनाए गुजरात का सबसे फेमस मोहनथाल। एक बार खा लिया ना तो हर बार बनाओगे, और इसको बनाने में जो मेहनत लगती है वो आपको हर बाइट में महसूस होगी। मेरी रेसिपी और वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबको मेरे तरफ से हैप्पी दिवाली और happy new year. Bye bye.